Jackal एक कुत्ते के रूप का जंगली जानवर है। इसे भारत में सियार, शृंगाल और गीदड़ भी कहा जाता है। सियार ज़्यादातर झुंडों में रहना पसंद करते हैं और अपने शिकार पर हमला एक साथ मिलजुल कर किया करते हैं। अगर कोई अकेला शियार किसी शिकारी के हत्थे चढ़ जाता है तो वह एक विशेष प्रकार की खी खी की आवाज़ें निकालता है और उस आवाज़ को सुनकर उसके साथी उसकी मदद के लिए आ जाते हैं। सियार मूल रूप से कैनिनी नामक वंश समूह का सदस्य है, जिसमें भेड़िए और कुत्ते भी आते हैं, किंतु यह स्वभाव से उन दोनों से काफ़ी भिन्न होता है। अगर एक कपटी और धूर्त जानवर की बात जहाँ आती है तो सियार का नाम सर्वोपरि रखा जाता है, क्योंकि इसके कपटीपन और वहशीपन पर कई किस्से कहानियाँ हमारे समाज में मौजूद हैं। वैसे सियार स्वभाव से सर्वाहारी होता है, पर यह जब कभी मांस या किसी हिरण के बच्चे आदि को देखता है तो उनको खाने के लिए इसकी लार टपकने लगती है। अब जरा इसे ही देख लीजिए, हिरण का बच्चा बाड़े के अंदर है और शियार का झुंड बाहर से उसको ताड़ रहा है कि कैसे अंदर घुसा जाए और उसको खाया जाए। दोस्तों, शियार जंगली जानवर होते हुए भी ज़्यादातर मानव आबादी के नज़दीक ही रहना पसंद करता है, क्योंकि इसके सर्वाहारी जीवन के लिए सबसे ज़्यादा संभावनाएँ मानव बस्तियों के पास ही होती हैं।